नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश कुमार, फिर से हाजीर हूँ आपके साथ, फिर एक नई कहानी के साथ आज की कहानी भगवान भोले संकर को समर्पित है दोस्तों, सूम बार का दिन भगवान सीव को समर्पित होता है इस दिन वरत करने से सीव भक्तों की सारी मनो कामनाय पूर्ण हो जाती है लेकिन वरती को सुमबार वरत का फल तभी मिलता है जब वो सुमबार वरत की कथा को सुनता या पढ़ता है सुमबार वरत भगवान सीव को परसंदर रखने के लिए किया जाता है इस वरत को करने से सिव भक्तों की सारी मनोकामनाय पूर्ण हो जाती है लेकिन वरती जब प्रेम पूर्वक इस सुम्बार वरत की कथा को सुनता है तभी इस पूजन को संपूर्ण माना जाता है तो आईए दोस्तों इस कथा का प्रारंब करें एक समय की बात है किसी नगर में एक धनी बैपारी रहता था इतना सब कुछ होने पर भी वह बैपारी अंतरमन से बहुत दुखी था क्योंकि उस बैपारी को कोई पुत्र नहीं था दिन रात उसे यही चिंता सताती थी उत्रपानी की इच्छा से वह बैपारी परती सोंबार भगवान सिव की वरत पूजा किया करता था शायमकाल को बैपारी सिव मंदिर में जाकर भगवान सिव के सामने घी का दीपक जलाया करता था उस ब्यापाडी की भगति देखकर एक दिन पार्वती माता ने भगवान सीव से कहा ए प्राननात यह ब्यापाडी आपका सच्छा भगत है कितने दिनों से यह सोंबार का वरत और पूजा नियमित रूप से कर रहा है भगवान आप इस ब्यापारी के मनोकामना अवश्य पूर्ण करें पारवती का इतना आग्रह देखकर भगवान सीव ने कहा तुम्हारे आग्रह पर मैं इस ब्यापारी को पुत्र प्राप्ति का वर्दान देता हूँ लेकिन इसका पुत्र 16 वर्ष अधिक जीवित नहीं रहेगा उसी राद भगवान सीव ने स्वप्र में उस ब्यापारी को दर्शन देकर उसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान दिया और उसके पुत्र के 16 वर्ष तक जीवित रहने की बात भी बताई भगवान के वर्दान से बैपारी को खुसी तो हुई लेकिन पुत्र की अलपाईयों की चिंता ने उस खुसी को नस्ट कर दिया बैपारी पहले की तरह सोमबार का विधिवत वरत करता रहा कुछ महिने पश्चात उसके घर में अती सुन्दर पुत्र उत्पन हुआ इससे बैपारी के घर में खुसियां भर गई खूब धूमधाम से पुत्र का जन्मों सोमनाय गया बैपारी को पुत्र जन्म की अधिक खुसी नहीं हुई क्योंकि उसे पुत्र की अलपाईयों के रहस्य के बारें पता था यह रहष्य घर में किसी को नहीं मालूम था विद्वान ब्रामोनों ने उस पुत्र का नाम अमर रखा जब अमर बारह वर्ष का हुआ तो सिख्षा के लिए उसे वारानसी भीजने का निश्य हुआ गयपाडी ने अमर के मामा दीपचंद को बुलाया और कहा कि अमर को सिख्षा प्रात करने के लिए वारानसी छोराओ अमर अपने मामा के साथ सिख्षा प्रात करने के लिए चल दिया रास्ते में जहां भी अमर और दीपचंद रात्री विस्राम के लिए ठारते वहीं यग्य करते और ब्रामनों को भोजन कराते थे लंबी यात्रा के बाद अमर और दीपचंद एक नगर में पहुँचे उस नगर की राजा की कन्या के विवाह की खुशी में पूरे नगर को सजाया गया था निश्चित समय पर बारात आ गई लेकिन वर का पिता अपने बेटे के एक आँख से काने होने के कारण बहुत ज्यादा चिंतित था उसे इस बात का भैस अता रहा था कि राजा को इस बात का पता चलने पर कहीं वो विवाह से इंकार ना कर दे इससे उसकी बड़ी बदनामी होगी वर के पिता ने जब अमर को देखा तो उसके मस्तिस्क में एक विचार आया उसने सोचा क्यों नहैं इस लर्के को दुलहा बनाकर राजकुमाडी से विवाह करा दूँ विवाह के बाद इसको धन देकर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर में ले जाऊंगा वर के पिता ने इसी संबंध में अमर और दीपचंद से बात की दीपचंद ने धन मिलने के लालच में वर के पिता की बाद सुविकार कर ली अमर को दूले के वस्त्र पहना कर राजकुमारी चंद्रिका से विवाह करा दिया गया राजा ने बहुत सा धन्दे कर राजकुमारी को विदा किया अमर जब लोट रहा था तो सच नहीं छिपा सका और उसने राजकुमारी की ओढ़नी पर लिख दिया राजकुमारी चंद्रिका, तुम्हारा विवाह तो मेरे साथ हुआ था, मैं तो वारा नसी में सिख्षा प्राप्त करने जा रहा हूँ अब तुम्हें जिस नव विवक की पत्नी बनना परेगा, वह काना है जब राजकुमारी ने अपनी ओढ़नी पर लिखा हुआ पढ़ा, तो उसने काने लर्के के साथ जाने से इंकार कर दिया राजा ने यह सब बातें जानकर राजकुमारी को महल में रख लिया उधर अमर अपने मामा दीपचंद के साथ हवारा नशी पहुँच गया अमर ने गुरुकुल में पढ़ना प्रारंब कर दिया जब अमर की उम्र सोलह वर्स पूरी हुई, तो उसने एक यग्ग किया यग्ग की समापती पर ब्रहमनों को भोजन कराया और खूब सारे अन्न वस्त्र दान किये रात को अमर अपने सैन कक्ष में सो गया सीव के वर्दान के अनुसार, सैन आवस्था में ही अमर के प्रान पखेरू उर गये सुर्योदय पर मामा अमर को मिर्त देखकर रोने पीटने लगा आज-पास के लोग भी एकत्र होकर दुख प्रकट करने लगे मामा के रोने विलाप करने का स्वर समीप से गुजरते हुए भगवान सीव और माता परवती ने भी सुने परवती जी ने भगवान से कहा प्राननात मुझसे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे हैं आप इस ब्यक्ति के कष्ट अवस्य दूर करें भगवान सीव ने पारवती जी के साथ अद्रिश रूप में समीब चाकर अमर को देखा तो पारवती जी से बोले पारवती यह तो उसी ब्यापाडी का पुत्र है मैंने इसे 16 वर्ष की आयू का वर्दान दिया था इसकी आयू तो पूरी हो गई है पारवती जी ने फिर भगवान सीव से निवेदन किया ये प्राननात आप इस लर्के को जीवित करें नहीं तो इसके माता पिता पुत्र की मित्यू के कारण रो रोकर अपने प्रानों का त्याग कर देंगे इस लर्के का पिता तो आपका परमभक्त है वर्सों से सोंबार का वरत करते हुए आपको भोग लगा रहा है पारवती जी के आग्रह करने पर भगवान सेव ने उस लर्के को जीवित होने का वर्दान दिया और कुछी पल में वह जीवित होकर उठ बैठा सिख्छा समाप्त करके अमर मामा के साथ अपने नगर की ओर चल दिया दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुँचे जहां अमर का विवा हुआ था उस नगर में भी अमर ने यग्ग का आयोजन किया समीप से गुजरते हुए नगर के राजा ने यग्ग का आयोजन देखा राजा ने अमर को तुरंत पहचान लिया यग समाप्थ होने पर राजा अमर और उसके मामा को महल ले गया और कुछ दिन वहां महल में रखकर बहुत सा धन वस्तर देकर राजकुमारी के साथ विदा किया रास्ता में सुरक्षा के लिए राजा ने बहुत सारे सैनिकों को भी भेजा दीप चंदने नगर में पहुंशते ही एक दूद को घर भेजकर अपने आगमन की सूचना भेजी अपने बेटे अमर के जिविद वापस लोटने की सूचना से ब्यापाडी बहुत परसंद हुआ ब्यापाडी ने अपनी पत्नी के साथ सुयम को एक कमरे में बंद कर रखा था भोखे प्यासे रहकर ब्यापाडी और उसकी पत्नी बेटे की परतिख्षा कर रहे थे उसने परतिग्या कर रखी थी यदि उन्हें अपने बेटे के मित्तिव का समाचार मिला तो वो दोनों अपने प्रांग त्याग देंगे ब्यापाडी अपनी पत्नी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुंचा अपने बेटे के विबाह का समाचार सुनकर पुत्र वधू राजकुमाडी चंद्रिका को देखकर उसकी खुसी का ठिकाना न रहा उसी रात भगवान सीव ने ब्यापाडी के सोपन में आकर कहा हेश रेष्ठी मैंने तेरे सोमबार के वरत करने और वरत कथा सुनने से प्रसन्न होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू परदान की है ब्यापाडी पहुत प्रसन्न हुया सोंबार का व्रत करने से वैपाड़ी के घर में खुशियां लोट आई सास्तरों में लिखा है जो इस्तिरी पुरुस सोंबार का विरीवत व्रत करते हैं और व्रत कथा सुनते हैं उनकी सभी छाएं पूरी होती है तो दोस्तों ये थी सोंबार वरत से जुड़ी हुई कथा और इसके महत्वत उमीद करते हैं कि आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं दोस्तों फिर ऐसे ही किसी अगले कहानी में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत बेस्त रहें स्वस्त रहें मस्त रहें